नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो aarti drugs share में हमें लगातार एक डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। और दोस्तों ये शेयर रोज के नए अपने 52 वीक लो को अचीव करता जा रहा है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ aarti drugs limited share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है aarti drugs में हमारे सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो 510 रुपीस का लेवल, ये वाला लेवल इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है। क्योंकि दोस्तों जब इस शेयर में हमें 2020 में भी ऐसी ही कुछ गिरावट देखने को मिली थी, यहाँ पर आप देख सकते हो 2020 में भी हमें ऐसी ही कुछ गिरावट देखने को मिली थी, तभी इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था। और उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो इस शेयर ने सपोर्ट लिया इस लेवल पर और उसके बाद हमें एक बहुत ही धमाकेदार तेज़ी दिखाई। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 510 रुपीज़ का लेवल इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है। और यहाँ पर दोस्तों ये जो लगातार गिरावट चल रही है इसको ये सपोर्ट काउंटर करके एक तेज़ी दिखा सकता है। दोस्तों अगर बात आती है इस शेयर में इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इस शेयर में अभी बहुत सारे रेजिस्टेंस है, पर जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है 561 का लेवल, ये वाला लेवल। अगर ये शेयर इसके ऊपर जाता है तो दूसरा रेजिस्टेंस है 600 रुपीज़ का लेवल, ये वाला लेवल। और दोस्तों जो आखिरी रेजिस्टेंस है वो है 641 का लेवल, ये वाला लेवल। तो दोस्तों यहाँ पर सपोर्ट लेवल तो एक ही है, पर रेजिस्टेंस लेवल्स बहुत सारे हैं। अगर यहाँ पर मैं टेक्निकल इंडिकेटर्स अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर एमएसीडी को अप्लाई करूँगा और दूसरा जो इंडिकेटर है वो है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स या फिर आरएसआई। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों इंडिकेटर्स अप्लाई हो चुके हैं। अगर बात करते हैं हम रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आरएसआई में भी हमें लगातार एक फॉल देखने को मिला है, लगातार गिरावट में देखने को मिला है आरएसआई। और दोस्तों आरएसआई का जो अभी वैल्यू है वो ओवर सोल्ड जोन में आ गया है, क्योंकि दोस्तों इसका वैल्यू अभी 30 के नीचे आ गया है। तो यहाँ पर हमें आरएसआई से ये पता चलता है कि इस शेयर में हमें यहाँ से एक छोटा सा रिवर्सल या फिर एक छोटा सा हमें तेज़ी देखने को मिल सकता है, क्योंकि रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स बहुत ज़्यादा नीचे चला गया है और यहाँ से मुझे लगता है ज़रूर यहाँ पर बायर्स एक्टिव हो जाएंगे और यहाँ से इस शेयर के प्राइस को ऊपर लेके जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों एमएसीडी में भी लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे हैं, पर अच्छी बात यह है कि एमएसीडी में भी हमें एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है। तो दोनों टेक्निकल इंडिकेटर अभी तो बेरिश है, पर चांसेस है कि कुछ ही समय में दोनों इंडिकेटर्स हमें एक बुलिशनेस में दिखाई दे। दोस्तों अगर बात आती है इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर ये शेयर 510 के इधर आता है तो आप खरीद सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। और दोस्तों अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो करंट मार्केट प्राइस पे भी खरीद सकते हो। पर दोस्तों अगर आप एक ट्रेडर हो तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको पोजिशनल ट्रेडिंग करनी है तो आप इस शेयर को तभी बाय करो जब ये शेयर 561 का रेसिस्टेंस ब्रेक करता है। दोस्तों 561 के रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के बाद इस शेयर में हमें एक अच्छा सा रिवर्सल देखने को मिलेगा, एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। जो सबसे पहला मेरा टारगेट रहेगा वो रहेगा सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का लेवल, दूसरा टारगेट यहाँ पर मेरा रहेगा सिक्स फोर्टी वन का लेवल और तीसरा टारगेट रहेगा सेवन हंड्रेड रुपीज़ का level short to mid term में। दोस्तों यहाँ पर ये शेयर फंडामेंटली भी मुझे अच्छा लगता है, तो यहाँ पर आप इस शेयर को करंट मार्केट प्राइस पे भी खरीद सकते हो अगर आप इन्वेस्टर हो तो। और दोस्तों अगर यहाँ पर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो मुझे लगता है फाइव हंड्रेड फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस सही रहेगा। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो लाइक कर देना। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और दोस्तों ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की एडवाइस या फिर सलाह नहीं है। धन्यवाद।